Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, एक और न्यू वैकेंसी आ चुकी है, पैरामेडिकल स्टाफ की परमानेंट वैकेंसी निकाली गई है गवर्नमेंट मेडिकल College शहडोल के अंतर्गत। तो सबसे पहले हम इम्पोर्टेंट डेट्स देखेंगे कि फॉर्म आपके कब से भरना स्टार्ट हो रहे हैं और कब तक इससे फॉर्म भरे जाने हैं, लास्ट डेट क्या है इसकी, अप्लाई आप कैसे करेंगे, सैलरी क्या मिलेगी, किस प्रकार की वैकेंसी रहने वाली है, सारी जानकारी वीडियो में हम कवर करेंगे। फ्रेंड्स, आप सभी देख सकते हैं इस वक्त हम MP online Shahdol medical college की एमपी ऑनलाइन की वेबसाइट पर हैं। यहाँ पे आप जब सेवा वाले सेशन में जाएंगे तो देखेंगे requirement for paramedical staff in government medical college Shahdol. तो एप्लीकेशन जो आपके फॉर्म है वो चौबीस पाँच दो हज़ार बाईस से भरे जाने स्टार्ट हो रहे हैं और पूरे आपको एक महीने का समय मिल रहा है। चौबीस छः दो हज़ार बाईस तक आप इसके फॉर्म भर सकते हैं। आपको फॉर्म ऑनलाइन भरना है गवर्नमेंट मेडिकल College शहडोल की एमपी ऑनलाइन वेबसाइट से। यहाँ पे आप पेड और अनपेड रिसिप्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं पच्चीस पाँच दो हज़ार बाईस से चौबीस छः दो हज़ार बाईस तक। चलिए अब देखते हैं कि कौन-कौन सी पोस्टें निकाली गई हैं और सैलरी क्या मिलेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। विज्ञप्ति सूचना जारी की गई है शहडोल मेडिकल College के द्वारा। सह चिकित्सीय संवर्ग पैरामेडिकल स्टाफ के पदों पर भर्ती हेतु विज्ञप्ति 2022। इसमें आप देखेंगे आवेदन शुल्क का सबसे पहले ही जिक्र किया गया है। अनारक्षित वर्ग के जो भी उम्मीदवार हैं उनके लिए 1100 और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट हैं उनके लिए एक हज़ार रुपये और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के जितने भी कैंडिडेट हैं उनको नौ सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। ऑनलाइन आपकी फ़ीस भरी जानी है। इसके बाद आपका आधार पंजीयन होना अनिवार्य है। और इसमें जब आप नीचे जाएंगे तो देखेंगे कि रेडियोग्राफर टेक्नीशियन, रेडियोग्राफर की कुल एक पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है जो कि संविदा कर्मचारियों के लिए 20% आरक्षित पोस्ट में से निकाली गई है। एक जनरल से एक पोस्ट रहने वाली है, ओपन कैंडिडेट से भरी जाएगी रेडियोग्राफर की। इसके बाद जो अगली पोस्ट है वो है डेंटल टेक्नीशियन की। दो पोस्टें निकली हुई हैं, एक है ओबीसी के लिए और एक है एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए। इसके बाद डेंटल टेक्नीशियन की एक पोस्ट है जो कि संविदा कर्मचारियों के लिए आरक्षित है, जनरल से है एक पोस्ट। डार्क रूम असिस्टेंट की भी एक पोस्ट निकली हुई है, सीधी भर्ती है, इसमें संविदा वालों के लिए आरक्षित नहीं है ये पोस्ट। इसमें एक पोस्ट है जो कि ओबीसी से है, एसटी कैटेगरी से है, माफ़ कीजिएगा। इसके बाद लैब अटेंडेंट की दो पोस्टें निकली हुई हैं और लैब अटेंडेंट की छः पोस्टें निकली हैं जो कि संविदा कर्मचारियों के लिए 20% आरक्षण के अंतर्गत निकाली गई हैं। आरक्षण वार तरीके से आप देख सकते हैं, एक पोस्ट है ईडब्ल्यूएस के लिए, दो हैं एससी के लिए, एक है एसटी के लिए और दो पोस्ट हैं ओबीसी कैंडिडेट के लिए आरक्षित हैं। इसके बाद प्रोस्थेटिक एवं आर्थोटिक टेक्नीशियन की एक पोस्ट है ओबीसी से। ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की भी दो पोस्टें निकाली गई हैं, एक है जनरल से और एक है ओबीसी से। डिसेक्शन हॉल अटेंडेंट की एक पोस्ट है जो कि संविदा कर्मचारियों के लिए आरक्षित है।
ड्रेसर ग्रेड टू की भी दो पोस्ट निकली हुई हैं, जो कि दोनों ही एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए आरक्षित है। ड्रेसर ग्रेड टू संविदा कर्मचारियों के लिए दो पोस्ट और हैं, डेंटल और इसके बाद टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए तीन यहाँ पे वैकेंसी है। टेक्नीशियन असिस्टेंट की छः पद हैं, टेक्नीशियन असिस्टेंट की चार पद हैं संविदा कर्मचारियों के लिए। इसके बाद अब शैक्षणिक अर्हता देखेंगे और वेतनमान आपको कितना दिया जाएगा। तो रेडियोग्राफर के लिए बावन सौ से बीस हज़ार सैलरी मिलेगी, अट्ठाईस सौ रुपये आपका ग्रेड पे रहेगा। पीसीबी से आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और मान्यता प्राप्त संस्था से डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए और सेवानिवृत्ति की जो आयु है वो है बासठ वर्ष। डेंटल टेक्नीशियन का है बावन सौ से बीस हज़ार सैलरी, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे और आपके पास डेंटल टेक्नीशियन का डिप्लोमा होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन रहना चाहिए। हाँ, जो कि चयन उपरांत है। हालांकि जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं लगेगा। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा उसके बाद आपको पैरामेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन कराना होगा। डार्क रूम असिस्टेंट में आपसे एक वर्ष का एक्सरे टेक्नीशियन का सर्टिफिकेट कोर्स मांगा जा रहा है। साथ ही पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपको सैलरी मिलेगा। लैब अटेंडेंट के लिए ट्वेल्थ आपका पीसीबी से पास आउट होना चाहिए और पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये इसका सैलरी मिलेगा। प्रोस्थेटिक एंड आर्थोटिक टेक्नीशियन का पच्चीस हज़ार तीन सौ सैलरी है। पैरामेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन होना चाहिए और इसका आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। ड्रेसर ग्रेड टू के तहत आपको अठारह हज़ार सैलरी मिलेगी। तीन माह का आपके पास ड्रेसर का प्रशिक्षण होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल पाए जाएंगे। ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट के लिए आपको अट्ठाईस हज़ार सात सौ सैलरी मिलेगी। पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए और ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की आपके पास डिग्री होनी चाहिए। टेक्नीशियन असिस्टेंट के लिए भी सैलरी आपको उन्नीस हज़ार पाँच सौ मिलेगी और डिग्री डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल का जीवित पंजीयन होना चाहिए। टेक्नीशियन की पोस्ट पे आपको सैलरी मिलेगी अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये। पीसीबी से ट्वेल्थ होना चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए। इसके बाद जो अगली पोस्ट है वो है डिसेक्शन हॉल अटेंडेंट की, पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी मिलेगी। ट्वेल्थ आपकी पास आउट होना चाहिए पीसीबी से। आरक्षण आप देख सकते हैं, अनुसूचित जनजाति के लिए बीस प्रतिशत दिया जा रहा है, अनुसूचित जाति के लिए सोलह, ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट आरक्षण दिया जा रहा है और ईडब्ल्यूएस के लिए दस प्रतिशत। इसके बाद परीक्षा केंद्र आपका निर्धारण एमपी ऑनलाइन के द्वारा किया जाएगा। आपको किसी भी प्रकार का यात्रा भत्ता नहीं मिलेगा, आपको स्वयं के खर्चे पर ही यहाँ पे एग्ज़ाम देने जाना होगा। यहाँ पे कुछ और नोट्स भी दिए हुए हैं जिन्हें आप रीड कर सकते हैं। आवेदन कैसे करें, तो आवेदन आपको एमपी ऑनलाइन के वेबसाइट से करना है, जो कि हम पहले देख चुके हैं। इसमें आपको अपना हाई स्कूल परीक्षा की मार्कशीट, सर्टिफिकेट और डेट ऑफ बर्थ के लिए टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी और जो भी आप पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। फोटो पहचान पत्र के लिए आप अपना आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं और आपकी हाल ही की फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा, ट्वेल्थ की मार्कशीट और जाति प्रमाण पत्र आपको अपलोड करना होगा। तो इस प्रकार से आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, यही थी जानकारी जो कि मैंने आपको देना आवश्यक समझा। शहडोल मेडिकल College से ये वैकेंसी निकाली गई है, परमानेंट वैकेंसी है। अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है, आप एलिजिबल हैं तो इसको आप फॉर्म ज़रूर भरें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू। अगर अब भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं।